औरों की तरह मैं आपको ये नहीं कहने वाला कि पहले अरेंजमेंट्स को कर लो फिर पजल्स की ओर आना, क्योंकि arrangement is easier than puzzles, ये गलत है और वो गलत फहमी में आप मत रहिए। क्यों? क्योंकि इनमें से कुछ अरेंजमेंट्स ऐसे भी हैं जो कि इन पजल्स से 100 गुना खतरनाक होते हैं और उनको अगर आप एग्जामिनेशन में पकड़ लिए तो आपके एग्जामिनेशन में मतलब एलिमिनेट होना तो कंफर्म है, मैंडेटरी है। तो दोस्तों, आप सबने बचपन में इंग्लिश का नाम सुना होगा, मैथ्स का नाम सुना होगा, यहां तक कि जीके का नाम भी सुना होगा, लेकिन क्या आप सबने REASONING का नाम कभी सुना था? लेकिन जब आप बड़े हुए और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने लगे तो आपको पता चला कि REASONING एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका कितना इंपॉर्टेंस रहता है हर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में, ना कि सिर्फ बैंकिंग, एसएससी, रेलवे, हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में इसका एक अलग ही लेवल का इंपॉर्टेंस है। और ये इंपॉर्टेंस के पीछे का रीजन ये है कि ये सब्जेक्ट आपके मेंटल स्टेबिलिटी को चेक करता है कि आपका दिमाग कैसे डील करता है चीजों को। अब एक सवाल को लेके आप कितने दूर तक सोच पाते हैं, कितना जल्दी उसका आंसर निकाल पाते हैं, कैसे आपका रिएक्शन होता है, कैसे आपका डिसीजन मेकिंग होता है, ये सारे चीजें REASONING ही टेस्ट करता है आपका। तो इसीलिए इस चीज को आपके सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में इंक्लूड किया गया है। यहाँ पे इस चीज को प्रूव करने के लिए मैं एक छोटा सा आपको एग्जांपल देना चाहता हूं। अगर मैं सिलोजिज्म की बात करूं तो सिलोजिज्म एक ऐसा टॉपिक है, अगर इसके टॉपिक के सारे कॉन्सेप्ट्स आपको मालूम हो तो आपको जितने भी सवाल दिए दिए जाए आप उसके सही जवाब बता देंगे। लेकिन ऐसा एक टाइम आपके लाइफ में आएगा जब इसके आंसर्स गलत बनने स्टार्ट हो जाएंगे आपसे, और यहां पे एक या दो गलत नहीं, बहुत सारे सवाल के जवाब आपके गलत आने लगेंगे। क्यों? क्योंकि मेंटल स्टेबिलिटी थोड़ा बिगड़ गया होगा उस वक्त आपका। जब उस वक्त आप कॉन्सेप्ट को रीचेक करने के लिए जाएंगे तो आपके बने बनाए कॉन्सेप्ट भी बिगड़ने शुरू हो जाएंगे। मतलब जो चीज आप खुद सीखे थे, समझे थे, उसी वजह से तो कर पा रहे थे ना, वही कॉन्सेप्ट आप खुद उलझ जाएंगे उन्हीं में। तो यही चीज आपका मेंटल जो बैलेंस रहता है ना, यही अच्छा बनाता भी है REASONING और बिगाड़ता भी है REASONING। तो इतना भयंकर रोल प्ले करता है। और यहाँ पे जो सबसे बड़ा चैलेंज है, जो आपने पजल को मान रखा है, पजल आपका चैलेंज नहीं है, आपका चैलेंज है इसका लिमिटलेस सिलेबस। सर लिमिटलेस कहाँ, सिलेबस तो इतना ही है, मुझे पता है, मैंने देखा था सर सिलेबस, सिलेबस का हेडिंग इतना है, लेकिन इस हेडिंग के अंदर कंटेंट कितने हैं पता है? वास्ट कंटेंट है। आप पजल से क्यों डरते हैं पता है? क्योंकि पजल लिमिटलेस है, आए दिन पजल्स चेंज होते आते हैं, डेली आपको मॉक्स में नए नए किस्म के पजल्स, डेली एग्जामिनेशन में पैटर्न्स अलग, तो हर जगह यहाँ पे पैटर्न्स आपको चेंज कर सकता है एग्जामिनर। REASONING एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे हर बार पेपर बहुत ही ज्यादा चेंज होता है, बाकी सब्जेक्ट्स इतने ज्यादा चेंज नहीं होते। तो इतने चैलेंजिंग फैक्टर्स के बाद कैसे हम इस टॉपिक को मास्टर करें, क्या होना चाहिए हमारा Strategy ताकि बैंक के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में हम थर्टी के थर्टी तो मिनिमम थर्टी फाइव से लेके आ जाए। उसके लिए हमें क्या कुछ प्रायोरिटी ऑर्डर सीखना होगा, और ये प्रायोरिटी ऑर्डर सबको पता होगा, हर एक ने ये प्रायोरिटी ऑर्डर फॉलो किया होगा। लेकिन जो सबसे खास बात मैं इस सेशन में बताने वाला हूं वो पजल्स और अरेंजमेंट का आपको प्रायोरिटी ऑर्डर दूंगा। हर किस्म के पजल्स को बताऊंगा, हर किस्म के अरेंजमेंट्स को बताऊंगा, उनके बीच में आपको सिलेक्शन करना सिखाऊंगा कि अगर ये आए तो इसको कीजिए, ये आए तो इसको छोड़िए। इन सब चीजों के ऊपर मैं डिटेल चर्चा करने वाला हूं इस सेशन में, तो एंड तक जरूर से देखिए, बहुत से चीजें, गजब से चीजें आपको मिलेगा सीखने के लिए। Hello friends, myself Kaushik Mohanty, welcome to our channel Career Definer. तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ये रहा आपका प्रायोरिटी ऑर्डर। इस प्रायोरिटी ऑर्डर में बिगिनर्स सीख सकते हैं, मतलब कोई अगर कुछ नहीं जानता तो उस पहले इनइक्वालिटी से स्टार्ट करे अपना सिलेबस, फिर सिलोजिज्म, अल्फा न्यूमेरिक, इस हिसाब से आपका सिलेबस कंप्लीट करे। और जो सिलेबस कंप्लीट कर रखा है जिसने, मतलब जिनका बेसिक्स क्लियर है, वो एग्जामिनेशन में या फिर अभी जो मॉक्स देते हैं उस मॉक्स में यही सीक्वेंस को फॉलो करें। अब अगर मैं ये सीक्वेंस को फॉलो करूंगा तो वहां पे मुझे एडवांटेज क्या मिलेगा और कैसे करना है वो चीज देखिए, क्योंकि 30 तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो 30 के लिए मैं ये कह सकता हूं कि अगर एक नॉर्मल पेपर देखा जाए तो लेफ्ट हैंड साइड में जितने आपके लिखे गए हैं नाम, और हाँ एक चीज पहले से बता दें कि मशीन इनपुट आउटपुट यूजुअली आपके क्लर्क प्रीलिम्स में नहीं आता, PO prelims, SBI PO prelims में शायद आ सकता है, एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और वो भी बहुत इजी लेवल का। तो इसको बस जान के रहें कि क्या होता है, इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को सीखें, इसको इतना मतलब दिल पे लेने की जरूरत नहीं, ये चीज मैं पहले क्लियर करना चाहता हूं। और क्लर्क के पेपर के प्रीलिम्स में तो ये आएगा नहीं, ये पहले से क्लियर करते हैं, ठीक है। तो ये बस सिलेबस है इसीलिए इंक्लूड किए हैं इसको, नहीं तो मेंस के लिए रख दीजिए, मेंस का टॉपिक है। बाकी ये जो बाकी जो बचे हुए टॉपिक्स है इनसे आपको 15 से 20 मार्क्स के क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे, और यहां पे बाकी के जो टॉपिक्स है इधर से आपको पजल्स और अरेंजमेंट से 15 से 20 मिलेंगे। सर 20 20 तो 40 बन गया, प्रीलिम्स का तो 35 मार्क्स होता है। लेकिन अगर ये सवाल आप पूछ रहे हैं तो आप मतलब खुद पे हंसना चाहिए आपको। 35 मार्क्स अगर टोटल होंगे तो मैंने ये डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा लिखा होगा कि अगर इससे 15 मार्क्स आएंगे तो इससे 20 मार्क्स आएंगे, और अगर इससे 20 आ जाएंगे जो कि आपका लक है भैया, तो इससे 15 मार्क्स आएंगे। तो हम अपने लक के अगेंस्ट जाएंगे कि लक हमारा बहुत ही खराब है, हमें इससे 15 और इससे 20 मिल रहा है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। तो हम अपने नेगेटिव फैक्टर्स को लेकर चलते हैं कि अगर इससे 15 मार्क्स के क्वेश्चन मुझे मिले मिनिमम, तो यहां से मैं कितना मार्क्स कर सकता हूं और कितने मिनट्स में कर सकता हूं, ये मैटर करता है। तो अगर इस साइड से आपको 15 मार्क्स के क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं तो मैं आपको टारगेट देता हूं कि 15 मार्क्स को आपको 8 मिनट्स में करने होंगे। 8 मिनट्स में। सर 15 मार्क्स को 8 मिनट्स पागल हो गए हैं क्या? कैसे थोड़ा दिखाइए, अब दिखाते हैं। ये 15 मार्क्स को मैं अपने नेगेटिव साइड में आपको दिखाता हूं कि इनइक्वालिटी 5 आए तो हमारा पॉजिटिव फेवर में जा रहा है, सिलॉक्स 5 आए तो फेवर में जा रहा है, कोडिंग डिकोडिंग 5 आए तो फेवर में जा रहा है, लेकिन मैं इसको अपने फेवर में नहीं लूंगा। ये 3 से 5 मार्क आ सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि 5 मार्क ही आएगा। प्रीवियस ईयर के पेपर अगर आप उठा के देखें तो कई कबार 3 मार्क्स के आते हैं, तो क्यों गुमराह करूं? तो मैं इससे 3 मार्क लेके चलता हूं, इससे 3 मार्क लेके चलता हूं, अल्फा न्यूमेरिक और कोडिंग डिकोडिंग से 5 मार्क लेके चलता हूं, मतलब कोई एक सेट, या तो अल्फा न्यूमेरिक नहीं तो कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है। सिमिलरली ये आता है, ऐसा ही पेपर बनता है, ठीक है।
डायरेक्शन सेंस टेस्ट और ब्लड रिलेशन दोनों आने के चांसेस बहुत ही हाई होते हैं, दोनों के दोनों। लेकिन फिर भी मैं अपने नेगेटिव साइड लेके चलता हूं क्योंकि मुझे तो पजल्स बढ़ाने हैं ना, तो इससे सपोज मुझे एक ही किसी का एक का सेट मिला 3 मार्क या फिर दो सेट मिले दो दो चार मार्क, ठीक है, मैं इसको 3 मार्क लेके चलता हूं। और यहाँ पे मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम ये कितना बन चुका है, 3 3 6, 6 5 11, 11 3 14, तो इससे भी 2 मार्क मिलते हैं मुझे पक्का। तो इससे मैंने सपोज 1 मार्क, तो मेरा ये मोटो रहा कि ये 15 मार्क्स मुझे 8 मिनट्स में निपटाने हैं। निपटाने के लिए इनइक्वालिटी 3 क्वेश्चंस को मुझे 1 मिनट में निपटाना होगा। सर क्या मतलब 30 प्लस करेंगे, कर, कुछ भी बना दे रहे हैं वीडियो? अरे भैया 1 मिनट में बनता है, अगर आप बिगिनर है आप नहीं बना पाते तो गलती आप में कहीं है, हम में नहीं। ये चीज सीखिए, क्योंकि अगर आप किसी के भी लाइव सेशन में जाके देख लीजिए ना, reasoning जहां पे लाइव सेशन चल रहा होगा वहां पे जाके देख लीजिए, 20 सेकंड्स का टाइमर दिए जाते हैं। अड्डा में जाइए, जहां पे भी आपको जाना है जाइए, 20 सेकंड्स का जो टाइम स्लॉट, एक क्वेश्चन डिस्प्ले होगा, 20 सेकंड्स का टाइम दिया जाता है। कितने बच्चे कमेंट करते हैं 20 सेकंड्स, 10 सेकंड्स, 8 सेकंड्स में आंसर बताते हैं। तो ये मतलब खुद का नहीं हो रहा, इसका लिए ये नहीं कि दूसरों को जज कर दीजिए किसी का नहीं होगा, बनाते हैं बच्चे। और 30 प्लस लाना है तो यहाँ पे आपको 1 मिनट में ये 3 क्वेश्चंस बनाने और वो बनेंगे, आराम से बनेंगे, ऐसा कुछ बहुत ही भयंकर नहीं पूछता, प्रीलिम्स ही तो है। सिलॉक्स के 3 क्वेश्चन आपके 1 मिनट में डेफिनेटली बनेंगे, जितना भी वेन डायग्राम, क्योंकि मैक्सिमम मैक्सिमम वो 3 स्टेटमेंट देगा, 2 कंक्लूजन देगा, उससे ज्यादा वो कुछ नहीं देगा प्रीलिम्स एग्जाम में। तो 3 स्टेटमेंट का Venn diagram some A or B, all B or C, no B is D, इतना इतना टाइम लगेगा। कितना, 5 टू 6 सेकंड। कंक्लूजन पढ़ा, no B is C, check किया, नहीं हुआ, 4 second. Some A or B, B is a possibility, 2 second, मतलब 20 सेकंड में ये भी बनेगा। पूरा प्रैक्टिकली प्रूफ करके दिखा रहे हैं, बस नॉलेज, दिमाग काम करना है और वो प्रैक्टिस के साथ आएगा। अब ये 1 मिनट में जाने के बाद मैं इस 5 मिनट के सेट को यहां पे आपको थोड़ा टाइम दे रहा हूं, यहां पे मैं आपको 3 मिनट दे रहा हूं। 3 मिनट इसलिए दे रहा हूं, 2.5 मिनट देना चाहिए, हाफ हाफ दे रहा हूं, लेकिन ज्यादा टाइम इसलिए दे रहा हूं क्योंकि कोडिंग डिकोडिंग अगर आप करेंगे तो मेरे ख्याल से पूरा कोडिंग को डिकोड कर देना बेटर होगा। तो हर एक का कोड निकाल के रख दीजिए ताकि दिमाग पे प्रेशर कम रहे और मेंटल स्टेबिलिटी सही रहे। तो यहाँ पे पूरा कोड निकालने के लिए आपको शायद थोड़ा टाइम लग सकता है और 3 मिनट लग जाएगा। और अल्फा न्यूमेरिक सीरीज में प्रॉब्लम क्या होता है, वहां पे जो 5 क्वेश्चंस आएंगे वो 5 क्वेश्चन में आपको 5 तरीके के अलग-अलग चीजें पूछेगा। तो वहां पे हर क्वेश्चन के लिए आपको थोड़ा टाइम डिवोट करना होगा, 30 से 40 सेकंड तो डिवोट करना ही होगा एक एक क्वेश्चन का। तो अगर मैं 30 से 40 सेकंड एवरेज लूं तो 5 क्वेश्चन को मैं 3 मिनट में निपटा सकता हूं इन दोनों पार्ट्स में से। डायरेक्शन सेंस टेस्ट और ब्लड रिलेशन, ये 3 मार्क का क्वेश्चन, ये 3 मार्क के क्वेश्चन को सपोज मैं दे रहा हूं आपको कि आप लीजिए 2 मिनट, उससे ज्यादा नहीं, उससे ज्यादा तो भाई मैं, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। 1 मिनट में दूंगा, 1 मिनट दूंगा डायग्राम बनाने के लिए। अगर डिस्टेंस डायरेक्शन है तो बी के फिफ्टींथ लेफ्ट में, फोर्टीन्थ राइट में, फोर्टीन्थ नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में, वो डायग्राम बनाने के लिए मैं आपको 1 मिनट दूंगा ताकि सोच समझ के बनाइए, गलती ना हो। एक ईस्ट एक वेस्ट हो गया तो पूरा 3 मार्क गया, इसीलिए थोड़ा आराम से बनाइए। और 1 मिनट दिया 3 क्वेश्चंस को पढ़ के। उसके बाद और क्या है बेटा कि एन कौन से डायरेक्शन में है, बी कौन से डायरेक्शन में, तो इसका बीट क्वेश्चन करना तो सेकंड्स में आएगा। बस जो है 1 मिनट का डायग्राम, उसको भी मैंने 2 मिनट दिया आपको, ठीक है, मेहरबानी। अब देखिए मेहरबानी के बाद अगर हम आएंगे मिसलेनियस क्वेश्चंस को अभी ना जाने से थोड़ा फायदा है, मतलब इतने क्वेश्चंस को निपटा दीजिए। अब यहाँ का जो मैंने एक मिनट आपके लिए सेट किया है वो एक क्वेश्चन क्या दो क्वेश्चन उसमें बन सकते हैं, वो एक मिनट को आप लास्ट में डिवोट कर दीजिए। फॉर एग्जांपल इससे दो भी क्वेश्चन आ सकते हैं ना मिसलेनियस से, एक तो हमने अपने खराब के लिए नेगेटिव मतलब कम लिया है, लेकिन इससे अगर दो क्वेश्चन भी आ गए तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं, इसको सबसे लास्ट में करेंगे। सर इसके पीछे का रीजन क्यों? जब आप पजल को कंप्लीट करेंगे तो आपके साथ अक्सर यह दुर्घटना घटा होगा, मॉक्स में भी आपको कभी कभार फील हुआ होगा कि ट्वेंटी मिनट्स का अलॉटेड टाइम है reasoning सेक्शन के लिए, अब आपके पास कुछ भी नहीं है करने के लिए, मतलब आपने 30 मार्क्स अटेम्प्ट कर दिया है और टाइम हुआ है 18 मिनट्स या फिर 17 मिनट्स 40 सेकंड्स, मतलब बचे हैं 2 मिनट 20 सेकंड। अब आपने 30 मार्क्स कर दिया, एक ही पजल बचा है। अब आपको ये 2 मिनट 20 सेकंड वेस्ट नहीं करना है और ये 2 मिनट 20 सेकंड में आपका हिम्मत भी नहीं हो रहा कि लास्ट वाला पजल मुझसे बनेगा, 2 मिनट 20 सेकंड उसके 5 क्वेश्चन भी करने हैं, तो वही जो टाइम वहां पे वेस्ट होता है, आपका एफिशिएंसी कम होता है, एक एग्जामिनेशन में बैड इंपैक्ट रखता है। उसी टाइम को प्रॉपर यूटिलाइज करने के लिए अगर इस मिसलेनियस क्वेश्चन जो कि क्या होगा, वर्ड फॉर्मेशन, कितने वर्ड बन सकते हैं, कोई वर्ड बन सकता है क्या, वर्ड का अगर दिया है तो फॉरवर्ड काउंटिंग या बैकवर्ड काउंटिंग में कितने अल्फाबेट्स हैं जो डिक्शनरी ऑर्डर में वही सेम अरेंजमेंट में बैठते हैं। नंबर्स में दिया होगा ऑड नंबर का प्लस वन क्या होगा, इवन नंबर का माइनस वन क्या होगा, फिर असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में सजाया गया होगा। रैंकिंग का thirteen from the left, seventeen from the right, इसी तरह का क्वेश्चन। तो ये तो मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स होते हैं ना, ये किसी भी टाइम पे बनाए जा सकते हैं, इसके लिए तो कोई फ्लो जरूरत नहीं। जैसे कि इनइक्वालिटी के बाद इनइक्वालिटी के बाद इनइक्वालिटी, फ्लो, सिलॉक्स के बाद सिलॉक्स के बाद सिलॉक्स, फ्लो। तो ये मिसलेनियस के लिए तो मुझे कोई फ्लो की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे इन चीजों को अगर मैं बाद में रख दूं तो ऐसा सिचुएशन अगर क्रिएट होगा कि 17 मिनट्स 40 सेकंड्स हो चुका है, अब मेरे पास 2 मिनट 20 सेकंड है तो और कुछ नहीं करने का था, तो ये वाला पार्ट अगर मेरा मार्क फॉर रिव्यू सेक्शन में मैंने रखा होगा तो इमीडिएटली वो डबल मतलब वायलेट कलर को जाके मैं इन क्वेश्चंस का आंसर कर सकता हूं। यही बेनिफिट मिलता है। तो इससे एक क्वेश्चन के एक मिनट पहले कीजिए, बाद में। तो अभी का मोटो हम Time Management करते हैं, तो मैंने मान लिया कि 15 क्वेश्चंस मेरे 15 मार्क्स के 8 मिनट्स में आ गए। 1 1 2 2 3 5 5 2 7 1 8, 8 मिनट में आपने ले लिया। अब 8 मिनट में लेने के बाद आपके पास अभी 20 मार्क्स के पजल और अरेंजमेंट है, पजल्स और अरेंजमेंट है, उसमें कुछ भी हो सकता है, कुछ भी कॉम्बिनेशन में वो दे सकता है, बट ये कॉम्बिनेशन तो फिक्स्ड है कि 5 मार्क के 4 आपको मिलेंगे पजल या तो अरेंजमेंट। और अगर 4 सेट आपको करने हैं और रिमेनिंग टाइम आपके पास अगर 12 मिनट का है तो हर सेट के लिए आपको 3 मिनट चाहिए। और जिस भी चैनल को आप चले जाएं वो हमेशा बोलते हैं कि प्रीलिम्स का जो आपका आइडियल टाइम होता है अरेंजमेंट और पजल बनाने का वो 3 मिनट का होना चाहिए। अगर आपने प्रैक्टिस किया होगा तो 3 मिनट से कम भी बना सकते हैं। तो वही 3 मिनट को इस चीज को लाने के लिए हमें यहां पे इतना प्रैक्टिस करना होगा, यहां पे ये चीज को हमें करना होगा। अब मेरा काम है कि कैसे हर एक सेट को तीन मिनट में बनाया जा सके, और अगर उनमें से कोई एक सेट ना बने और वही सेट अगर मैं पहले पकड़ लूं और वहीं पे मेरा सारा टाइम चला जाएगा तो वेस्ट हो जाएगा सब कुछ, पूरा का पूरा हमारा प्लान सत्यानाश। तो उस चीज से कैसे बचा जा सकता है कि कौन सा ऐसा क्वेश्चन होगा जो मुझे शायद अटेम्प्ट नहीं करना था और मैं कर रहा हूं, तो वही जानने के लिए मैं अभी डिटेल चर्चा करने वाला हूं कि पजल्स और अरेंजमेंट्स में आपको कौन से पजल्स को पहले करने और कौन के बाद में करने, कौन से अरेंजमेंट पहले करने, कौन से बाद में। तो चलिए बढ़ते हैं सबसे important topic puzzles and arrangements के ऊपर। चलिए तो दोस्तों ये रहा आपके सामने सारे के सारे पॉसिबल अरेंजमेंट्स और सारे के सारे पॉसिबल पजल्स जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। औरों की तरह मैं आपको ये नहीं कहने वाला कि पहले अरेंजमेंट्स को कर लो फिर पजल्स की ओर आना, क्योंकि arrangement is easier than puzzles, ये गलत है और वो गलत फहमी में आप मत रहिए। क्यों? क्योंकि इनमें से कुछ अरेंजमेंट्स ऐसे भी हैं जो कि इन पजल्स से सौ गुना खतरनाक होते हैं और उनको अगर आप एग्जामिनेशन में पकड़ लिए तो आपके एग्जामिनेशन में मतलब एलिमिनेट होना तो कंफर्म है, मैंडेटरी है। तो उस चीज को अवॉइड करने के लिए देखिए मैं प्रूफ करूंगा विद फैक्ट्स। तो चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले हमें करना है कि जो अरेंजमेंट्स विदाउट पैरामीटर्स के आएंगे, विदाउट पैरामीटर्स मतलब विदाउट वेरिएबल्स, मतलब जहां पे सिर्फ पर्सन होंगे, उनका कोई प्रोफेशन, कोई कलर, कोई सिटी, सब्जेक्ट, स्कूल पसंदीदा नहीं होगा, सिर्फ पर्सन होंगे। तो पहला प्रायोरिटी उनको देना जहां पे सिर्फ पर्सन होंगे, कोई भी उनके साथ वेरिएबल्स या पैरामीटर्स एसोसिएट नहीं रहेगा। उसमें प्रायोरिटी ऑर्डर क्या रहना चाहिए, जो सबसे ईजिएस्ट होगा। जितने भी अरेंजमेंट्स लिखे गए हैं सबसे ईजिएस्ट आपका पैरेलल रो अरेंजमेंट होता है। पैरेलल रो अरेंजमेंट में आपको पैरेलल लाइन में दस लोग या फिर आठ लोग यूजुअली पूछता है, मैं दस के बता रहा हूं कि ऊपर वाले नीचे फेस कर रहे होंगे, नीचे वाले ऊपर फेस कर रहे होंगे। यहां पे जो डेटा दिए जाते हैं वो कॉम्पैक्ट वे में दिए जाते हैं, क्योंकि यहां पे अगर आर आ गया, आर अगर अपोजिट होगा क्यू के तो यहां पे क्यू आ जाएगा, तो कम डाटा में यहां पे कम पॉसिबिलिटी डायग्राम में ये आंसर आ जाता है, मतलब मैक्सिमम दो पॉसिबिलिटी में इसका आंसर आ जाएगा। तो क्लियरली अगर कोई भी हुआ, सिटी नहीं होगा, विद वेरिएबल्स को बात नहीं कर रहे, विदाउट वेरिएबल सिर्फ आदमी है और वो आदमी को मुझे पैरेलल रो में बैठाना है, तो उसको मुझे सबसे पहले सॉल्व करना है। उसके बाद मुझे देखना है कि अगर लीनियर अरेंजमेंट या तो सिर्फ नॉर्थ को फेस कर रहे होंगे या तो सिर्फ साउथ, मतलब वो क्वेश्चन जहां पे सारे के सारे बंदे सात हो या आठ हो या नौ हो, स्ट्रेट लाइन में खड़े होकर सारे के सारे ऊपर नॉर्थ को फेस कर रहे होंगे, नहीं तो अगर ये क्वेश्चन ना दे तो सारे के सारे अगर नीचे फेस कर रहे होंगे, सारे के सारे, तो उनको मैं अपने सेकंड प्रायोरिटी लिस्ट पे रखूंगा कि उनको जाऊंगा। ठीक है, अब सर नॉर्थ को कुछ लोग नॉर्थ कुछ लोग साउथ, उसको तो अभी बिल्कुल नहीं, अभी क्या उसको कब करना है वो बताते हैं। ठीक है, तो उसको तो अभी बिल्कुल भी नहीं, छोड़ दीजिए उसके लिए। उसके चक्कर उसको छोड़ने के बाद मैं अभी चला आता हूं कि अगर सर्कुलर में मुझे ऐसा अरेंजमेंट मिले कि सारे के सारे लोग इनवर्ड, मतलब आठ लोग होंगे, तो सर्कल में अगर आठ लोग होंगे, आठ के आठ लोग अगर सारे के सारे इनवर्ड फेस कर रहे होंगे तो वो भी एक इजी अरेंजमेंट होता है विदाउट कोई वेरिएबल्स, तो उनको मुझे थर्ड प्रायोरिटी में रखना है। अब एक ही बात है, सारे के सारे अंदर फेस करें या सारे के सारे बाहर फेस करें, एक ही चीज होता है, तो ये भी अपना थर्ड प्रायोरिटी लिस्ट में रहेगा, क्योंकि इन दोनों में से कोई एक ही तो आएगा ना, इसीलिए लिख रहे हैं तीन कि ये आए तो ये आए, जो भी आए। अब इतने जाने के बाद आपको देखना है कि अगर आपका अनसर्टेन नंबर वाला कोई क्वेश्चन आया है तो उनको चाहिए। अनसर्टेन नंबर वाला आपको अक्सर डराते हैं, लेकिन इनमें कुछ नहीं है, इनकी औकात कुछ नहीं है। आप बस एक बार सवाल को प्यार से पढ़िएगा, बैठाते चलिएगा। मैक्सिमम नंबर ऑफ लोग कितने हो सकते हैं, अगर जो जितने लोग हैं, आपका ज्यादा कंफ्यूजन क्यों होता है पता है? क्योंकि वहां पे ज्यादा आपके वैकेंट प्लेसेस चले आते हैं, तो आपका क्या मतलब, वो 25 बैठा है, 30 बैठा है, 35 बैठा है, उनमें हमारा कोई मतलब नहीं। जस्ट वो जो बोलते जा रहा है वही करते चलिए। यूजुअली यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी में एक पॉसिबिलिटी एलिमिनेट हो जाता है एग्जामिनेशन में, मॉक्स में तो पता नहीं सौ सौ पॉसिबिलिटीज आ जाएंगे, ठीक है। एग्जामिनेशन में दो पॉसिबिलिटीज में एक कट जाता है, तो उसको मैंने अपने फोर्थ प्रायोरिटी ऑर्डर में रखा। और फोर्थ क्या, अगर मैं होता तो मैं उसको सेकंड में ले आता क्योंकि मेरा फेवरेट है, लेकिन आप ज्यादातर लीनियर और सर्कुलर के साथ एसोसिएट है, प्रैक्टिस है, इसीलिए मैंने उनको रखने के लिए कहा और इसको फोर्थ को लेके जाने के लिए कहा, मतलब वो इतना ईजी है, ठीक है। अब इसके बाद आप देखिए कि अगर आपको रेक्टेंगल, स्क्वायर या ट्रायंगल में से कुछ मिला होगा तो उनको अपने फिफ्थ प्रायोरिटी ऑर्डर पे रखिएगा, या तो ये या तो ये, जो भी आएगा इनमें से कोई एक ही सेट आएगा ना, तो उसको अपने फिफ्थ प्रायोरिटी सेट में रखिए। मतलब क्यों सर, यहां पे मैंने देखा है कि सर रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्रायंगल में भी लोग बाहर और अंदर फेस कर रहे हैं, और आप तो अंदर बाहर के लीनियर तक करवाने नहीं देते, सर्कुलर करवाने नहीं देते, रेक्टेंगल तक कहां आ गए। वहां पे कुछ फिक्स्ड रहता है कि जो लोग आपके कॉर्नर्स पे बैठे होंगे वो अगर बाहर फेस कर रहे होंगे तो जो लोग मिडिल पे बैठे होंगे वो लोग इनसाइड फेस कर रहे होंगे। तो यहां पे लिमिटेशन आ गया कि हाँ भैया ये तो अंदर ही फेस करेगा, लेकिन सर्कुलर में इनवर्ड आउटवर्ड में आपको इनका कोई भी डायरेक्शन पता नहीं होगा। वहां पे अगर बोल देगा कि L is sitting third to the right of R, तो अगर आप आर को यहां ले रहे हैं तो यहीं पे आपके फर्स्ट स्टेटमेंट में दो पॉसिबिलिटी आ गया, क्योंकि आर का डायरेक्शन अंदर हो सकता है, बाहर हो सकता है। तो एक अगर मैं अंदर लूंगा तो थर्ड राइट में अगर आपका एल है, कुछ भी बोला था ना, सपोज मान लेते हैं L is third right to R, तो आर के थर्ड राइट में अगर एल बैठा है तो यहां पे आ सकता है। सिमिलरली एक और अरेंजमेंट मुझे लेना होगा जहां पे आर को मुझे बाहर की ओर फेस करवाना है, वहां पे उसका थर्ड राइट ये वाला बन जाएगा। तो यहां पे पहले से ही दो पॉसिबिलिटी। फिर अगर बोलेगा कि एल का, फिर बोलेगा कि एल का सेकंड लेफ्ट में, सॉरी सेकंड लेफ्ट नहीं, इमीडिएट लेफ्ट में क्यू बैठा होगा, तो एल अगर बाहर फेस कर रहा होगा तो इधर होगा, अंदर फेस कर रहा होगा तो इधर होगा, मतलब इसके लिए दो पॉसिबिलिटी आ गई। सिमिलरली इसके लिए अगर एल बाहर फेस कर रहा होगा तो उसका इमीडिएट लेफ्ट कौन सा आ जाएगा, ये आ जाएगा। अगर अंदर फेस कर रहा होगा तो इसका इमीडिएट लेफ्ट ये आ जाएगा। मतलब चार पॉसिबिलिटी सिर्फ दो स्टेटमेंट में आ गए। इसीलिए मैं मना कर रहा हूं कि इनवर्ड आउटवर्ड को कभी मत लीजिएगा, कभी यही भयंकर अरेंजमेंट है जिसकी बात मैं कर रहा था, ठीक है। तो इनसाइड आउटसाइड को मत लीजिएगा। लेकिन अगर मैं ट्रायंगल की बात करूं तो वहां पे भी फिक्स्ड होगा। अगर वो साइड में दो दो बैठा है और डायगोनल कॉर्नर में एक एक बैठा है, तो कॉर्नर वाले अगर बाहर फेस कर रहे होंगे तो ये मिडिल वाले अंदर फेस कर रहे होंगे, तो यहां पे रेस्ट्रिक्शन लग जाता है जो कि क्वेश्चंस को इजी बना देता है। तो आप ट्रायंगल, रेक्टेंगल, स्क्वायर को प्रीफर कर सकते हैं। अब चलते हैं वेरिएबल्स की ओर।
अब मैं आपको ये क्लियरली कहना चाहता हूं कि अगर मैं आपको इन सवालों को अटेम्प्ट करने के लिए नहीं कह रहा, जबकि उनके साथ कोई वेरिएबल्स है ही नहीं, तो वेरिएबल्स के साथ तो इनको जिंदगी भर अटेम्प्ट मत कीजिए। और ऐसा क्वेश्चन कभी प्री में नहीं आएगा कि इनवर्ड आउटवर्ड के साथ वेरिएबल्स आ जाए, इम्पॉसिबल। ये क्वेश्चन मतलब मेंस के ऊपर लेवल का हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे इनवर्ड आउटवर्ड और वेरिएबल्स कभी नहीं आ सकते। तो अभी तक तो मुझे ये क्लियर है, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। सिमिलरली प्रीलिम्स लेवल में कभी रेक्टेंगल स्क्वायर ट्रायंगल में भी आपको वेरिएबल्स या पैरामीटर्स नहीं देगा, इतना लिख के ले लीजिए। तो यहां से भी आपको नहीं आएंगे। तो क्वेश्चन अगर आ सकते हैं वेरिएबल्स में अरेंजमेंट के साथ, तो वो लीनियर में आ सकता है नॉर्थ को साउथ को, या फिर आपका सर्कुलर में आ सकता है इनवर्ड आउटवर्ड, या फिर पैरेलल रो बेस्ड में आ सकता है। अब अगर मैंने उस तरफ का काम विदाउट वेरिएबल्स का कर दिया तो विथ वेरिएबल्स में आपको मैं फर्स्ट प्रायोरिटी, और हाँ अनसर्टेन नंबर में भी कभी नहीं देगा वेरिएबल्स, कहां देगा पता नहीं चलेगा, कुछ सवाल में सब ऊपर से चला जाएगा, ठीक है। आर एक्सट्रीम एंड में बैठा है, उधर कौन क्यू, तो बहुत डेंजर हो जाएगा, छोड़िए एग्जाम्पल ही नहीं लेते। अब अगर मैं बात करूं, अगर वेरिएबल्स आ गया तो आपका सबसे पहला प्रायोरिटी देना है लीनियर को, नहीं तो सर्कुलर जो आपका फेवरेट है। मैं यहाँ पे पैरेलल रो को मना कर रहा हूं क्योंकि पैरेलल रो कंफ्यूजिंग हो जाएगा विद पैरामीटर्स, तो इसको नहीं करना है, ठीक है, इसको अभी के लिए नहीं करना है, उसको कब करना है वो बाद में बताएंगे, ठीक है। इसको अभी के लिए तो बिल्कुल भी नहीं करना है। रो में अगर आपका वेरिएबल्स इंट्रोड्यूस किया हो तो आपको लीनियर वाला पसंद है तो लीनियर जाइए, सर्कुलर वाला पसंद है तो सर्कुलर जाइए। मैं खुद करता पहले लीनियर उसके बाद सर्कुलर, तो मैं अपने फिफ्थ तक पहुंच चुका हूं, तो ये मेरे दो आ गए सिक्स्थ प्रायोरिटी कि लीनियर नॉर्थ साउथ में आपके प्रोफेशन या फिर कलर दे दिया गया कि इस बंदे को ये प्रोफेशन है, इस बंदे का ये प्रोफेशन है, या फिर इस बंदे को इस कलर ये कलर पसंद है, इस बंदे को ये सब्जेक्ट पसंद है, ये स्कूल में पढ़ रहा है। तो सेकंड जो सिक्स्थ के बाद जो सेवंथ प्रायोरिटी आएगा वो सर्कल में सिर्फ इनवर्ड में अगर लोग सब्जेक्ट पसंद कर रहे हैं, सिर्फ आउटवर्ड में अगर लोग किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो ये अपना सेवंथ प्रायोरिटी बन जाएगा, ठीक है, यहां तक। और इसको रो पैरेलल अगर सिटी के साथ इंट्रोड्यूस किया तो उसको रखे रहिए, अभी तक मत कीजिए। अब चलते हैं पजल्स की ओर। पजल्स को घूम के आने के बाद इधर की बात करूंगा, ठीक है। पजल्स की ओर जब मैं गया तो सबसे पहले मुझे कंपैरिजन बेस्ड पजल करना है। सर ये कंपैरिजन बेस्ड पजल होता क्या है? आपने कभी कभार मतलब हर बार देखा होगा ऐसा पेपर आता है कि आपका A is heavier than only two person, ठीक है, C is not the lightest, D is not the heaviest, E only one person is heavier than E, ऐसा करके आता है। आपको एक ऐसा अरेंजमेंट बनाना होता है कि सपोज क्या होता है, सपोज मैं बना दिया बी ग्रेटर देन आपका E greater than A greater than D greater than C, ऐसा करके। फिर आपको दे देगा कि अगर ए का 68 केजी है और बी का 73 केजी है तो ई के पॉसिबल कितने होंगे, डी कितना हो सकता है। तो इसी तरह का अरेंजमेंट में सेकंड कौन आएगा। तो ये जो पजल होता है, छोटा सा प्यारा सा पजल होता है, वो कर दीजिएगा सबसे पहले कंपैरिजन बेस्ड। लाइटर का दे सकता है, हेवियर का दे सकता है, हाइट का दे सकता है, वेट का दे सकता है, एज का दे सकता है, कुछ भी आपका कंपैरिजन बेस्ड चलेगा। तो पजल्स में ये आपका सबसे पहला प्रायोरिटी देना है आपको।
दूसरा प्रायोरिटी किसको देना है? दूसरा प्रायोरिटी डे बेस्ड। अक्सर आपको लोग बोल रहे होंगे month day year based puzzle, confuse क्यों कर रहे हो बेटा? डे वाला पजल क्या अलग से बता दो ना एक बार। तो डे वाला पजल यूजुअली आपका क्या होता है, एक वीक होता है, उस वीक में सपोज छह दिन होते हैं, मंडे से लेकर सैटरडे तक, वहां पे कुछ ना कुछ आपके कुछ लोगों के बर्थडे होंगे सेलिब्रेट, ठीक है। तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे ऐसा करके आपको जाना होता है, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे उसको करके जाना होता है। सिर्फ दो लोगों का बर्थडे क्यू के बर्थडे से पहले सेलिब्रेट किया गया है, तो क्यू आ गया आपका वेडनेसडे में। सबसे लास्ट आर का बर्थडे हुआ है तो आर आ गया यहाँ पे। सिर्फ दो ही लोगों का बर्थडे सेलिब्रेट हुआ है आपके आर और एस के बीच में, तो क्लियरली यहाँ पे आर एस यहाँ आ सकता है, नहीं तो आर एस यहाँ पे। तो इसी तरह के दो पॉसिबिलिटीज में ये वाला आपको करेंगे तो ये इजी रहेगा। इसीलिए मैंने आपको सजेस्ट किया कि डे बेस्ड को आप कीजिए, हमेशा एग्जाम में इसका दो पॉसिबिलिटी में आंसर आ ही जाएगा। तो सेकंड प्रायोरिटी में आप डे बेस्ड को रखिए, क्योंकि ये भी किसी ना किसी तरीका से कंपैरिजन बेस्ड है, सिर्फ एक ही आदमी हो सकता है पहले, दो आदमी, मतलब ये एक लीनियर अरेंजमेंट ही तो है। पजल को ज्यादा क्यों सोचते हैं, अरेंजमेंट ही तो है ना लीनियर वाला। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं बॉक्स पजल की, तो बॉक्स पजल तो भैया सबका फेवरेट होना चाहिए। बक्से के ऊपर बक्सा रखा जाता है कि आर बॉक्स जो है वो एस के इमीडिएट एबव रखा जाता है, तीन बॉक्स रखे जाते हैं एस और क्यू के बीच में, तो यहाँ पे ऊपर से नीचे, ऊपर से तीन छोड़ के, सॉरी नीचे से तीन छोड़ के, ऊपर से तीन छोड़ के क्यू कहीं रखा गया होगा। तो ये बॉक्स बेस्ड अरेंजमेंट आपको थर्ड में जाना है, ये सबसे इजी भी हो जाता है, ठीक है। और बॉक्स अगर आप जा सकते हैं तो फ्लोर पजल्स क्यों नहीं जा सकते, क्योंकि प्रिलिमिनरी में जो फ्लोर बेस्ड आपके पजल्स आएंगे वो काफी सिंपल आएंगे। कैसे आएंगे? सिंपल आपके आठ फ्लोर होंगे, उन आठ फ्लोर में से आपको सबसे ऐसा करके नीचे से नंबरिंग करना होता है, ऐसे करते करते बी इवन फ्लोर पे रह रहा होगा, बी से ऊपर सिर्फ एक ही फ्लोर होगा तो बी रह जाएगा आपका ऐसे सेवन फ्लोर या एट फ्लोर, ऐसा करके। मतलब ये एक ही किस्म का बॉक्स के ऊपर बॉक्स रखने का कंडीशन नहीं है। तो अगर बॉक्स क्लियर है तो आपका फ्लोर भी क्लियर होगा। तो ये आपका रहना चाहिए फोर्थ प्रायोरिटी ऑर्डर में। अब नेक्स्ट अगर मैं प्रायोरिटी ऑर्डर की बात करूंगा तो नेक्स्ट आपका मंथ बेस्ड पजल आएगा। मंथ में दो किस्म के आ सकते हैं, एक सिर्फ मंथ का आ सकता है, मतलब आपके जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून ऐसे करके सिक्स इवेंट्स जैसे मैंने डेज में करवाया। नहीं तो यूजुअली आपका जो ट्रेंड में चलता है मंथ का, वो मंथ का और डेज का कॉम्बाइंड वाला चलता है। कौन सा वाला? कि सपोज आपको चार महीने दे दिए गए होंगे, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, ऐसा करके चार महीने, और उन चार महीनों में दो दो डेज में कुछ इवेंट्स किए जा रहे होंगे। सपोज बारह में और इक्कीस में, इसका बारह में और इसका इक्कीस में, बारह इक्कीस बारह इक्कीस, इस तरह का। तो ये भी एक किस्म का आपका अरेंजमेंट ही तो बन गया कि आपके सिर्फ एक ही इवेंट, मतलब सेकंड में इसका क्यू इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया, तो ये तो सबसे पहला ईयर का सबसे स्टार्टिंग वाला इवेंट ही होना चाहिए, तो सेकंड वाला इवेंट यहाँ पे होगा क्यू। तो इसी तरह का अरेंजमेंट, ये भी एक अरेंजमेंट ही है, क्यों उसको पजल सोचते हैं। तो इस तरह का जो आपका अरेंजमेंट होगा मंथ बेस्ड पजल जिसको हम कहते हैं, इसको आप फिफ्थ प्रायोरिटी में रखिए, ये भी हो जाएगा, बन जाएगा। मतलब ये प्रायोरिटी ऑर्डर में ये डिफिकल्टी लेवल धीरे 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 बढ़ रहा है। और सबसे डिफिकल्ट पजल्स की अगर मैं बात करूं तो कंडीशन बेस्ड पजल सबसे डिफिकल्ट होते हैं पेपर में। कंडीशन बेस्ड पजल में यहां पे वेरिएबल्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आठ लोग होंगे, A B C D E F करके ऐसे करके। उन आठ लोग आठ डिफरेंट स्कूल में पढ़ रहे होंगे, कोई केवी में तो कोई डीएवी में तो कोई सेंट जेवियर में, ऐसे। फिर उनके डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस होंगे, कोई फिफ्थ में पढ़ रहा होगा, कोई सिक्स्थ में पढ़ रहा होगा, कोई सेवंथ में पढ़ रहा होगा। उनके फिर फेवरेट फेवरेट सब्जेक्ट्स होंगे, किसी को मैथ्स पसंद है तो किसी को साइंस पसंद है तो किसी को ये पसंद है। उनके फिर डिफरेंट डिफरेंट एजेस होंगे, किसी को अठारह साल तो किसी को सत्रह साल। सर अठारह साल में फिफ्थ क्लास में कौन पढ़ेगा? अरे बता रहे हैं, इतने भी पैरामीटर्स नहीं आएंगे। हार्डली पर्सन के साथ दो पैरामीटर्स आ सकते हैं प्रीलिम्स में मैक्स। अगर कंडीशन बेस्ड दिया तो हार्डली आपके पर्सन के साथ दो कंडीशन, दो पैरामीटर्स, दो वेरिएबल्स अटैच हो सकते हैं। तो उनको सबसे लीस्ट प्रेफरेंस दीजिए किसमें? आपके पजल्स में, क्योंकि वही आपके ज्यादा टाइम कंज्यूम करते हैं। तो एग्जामिनेशन में डिपेंड करता है कि अगर आपको ये वाला मिले तो ये आपको सबसे लास्ट में जाना है पजल्स के सेक्शन में। लेकिन अब मैं कहना चाहता हूं कि अगर मेरे पास कुछ रास्ता नहीं है तो मैं ये कर रहा हूं, ये भी मैंने कर दिया, लेकिन भैया एक पांच मार्क का क्वेश्चन या तो सर्कुलर इनवर्ड आउटवर्ड या तो लीनियर नॉर्थ साउथ में आ गया, वो आने के चांसेस रहते हैं हमेशा, ठीक है। तो वही चीज है जो आपको थर्टी प्लस उससे करने से रोक सकता है, यही दो चीज होते हैं, प्यार से बता देते हैं। अगर ये दो चीजें हैं तो इनको सबसे लास्ट में रखिएगा। अगर कुछ और रास्ता नहीं, आपके थर्टी अटेम्प्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं तो यही आपका फाइव मार्क्स का होगा थर्टी फाइव मार्क्स पाने के लिए, तो अभी तक आपके थर्टी मार्क्स बन चुके हैं। तो यही दो आपके अगर रहे तो उसके बाद अगर टाइम बचे तो इनको ट्राई कीजिए, अगर नहीं बना तो हम कर भी क्या सकते हैं, लेकिन इसको सबसे लीस्ट प्रीफरेंस। और यहां पे भी सीक्वेंस बताते हैं, सर्कुलर इनवर्ड आउटवर्ड, ये तो लीस्ट प्रेफरेंस मतलब इसको सबसे लास्ट में करना है, और उससे पहले मतलब पेनल्टीमेट की बात करूं तो उसको लीनियर में करना है। तो मैंने पूरा सीक्वेंस बता दिया, और ये दोनों चीजें ना इसके बाद आने चाहिए कंडीशन बेस्ड, क्योंकि कई कबार कंडीशन बेस्ड दिखने में भयंकर होता है लेकिन डाटा इतना द-, मतलब आपको पकड़ा देता है कि आपके कंडीशन बेस्ड पजल भी बन जाते हैं आराम से। तो ये डिटरमाइन करता है कि क्वेश्चन किस लेवल का, लेकिन जिस भी लेवल का हो ये दोनों आपके एग्जामिनेशन में रुकावट बन सकते हैं। तो इन दोनों से पूरा बचिएगा और इनको सबसे लास्ट में हो सके तो अटेम्प्ट कीजिएगा। तो मैंने बारीकी से आपको हर एक चीज के बारे में डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दे दिया। उम्मीद करता हूं कि ये प्रायोरिटी सीक्वेंस आपके दिमाग में छप गया है और एक बार आप कम से कम पांच मॉक्स, एटलीस्ट पांच मॉक्स इस सीक्वेंस में जाइए, देखिए कि आपके मार्क्स इंप्रूव हो रहे हैं या नहीं। अगर हो रहे हैं तो इसको फॉलो कीजिए, नहीं तो आप जिस हिसाब से अगर आपके ज्यादा मार्क्स आ रहे थे तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। लेकिन मैं इतना जानता हूं कि ये एक बहुत ही अच्छा Strategy है, इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। तो बस यही कह के आज के ये शानदार सेशन को एंड करते हैं। अगर पसंद आया होगा तो डेफिनेटली लाइक कर दीजिए और दूर दूर तक ये सेशन को फैला दीजिए ताकि सबको पता चलना चाहिए कि यही होना चाहिए अप्रोच। तो कंजूसी नहीं कि किसी और को पता चल गया तो बेनिफिट। लाइक और शेयर जम के कीजिए और सेशन पसंद आया होगा तो लाइक करते हैं, कितने बार बोलेंगे। और ठीक है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि ऐसे ही क्वालिटी कंटेंट के साथ हम आपके साथ मुलाकात करते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Career Definer। तब तक keep loving, keep supporting, tata bye. Thank you so much guys for watching, love you, take care, tata bye bye. चलिए।